फाइनली आज की इस वीडियो में मेरे स्टूडियो रूम का काम जो है वो कंप्लीट होने ही लाइटिंग का सामान ख़रीदने के लिए आई थी।
वाला है।
झूमर तो अभी मैं इस टाइम पे ले नहीं सकती। एलईडी लाइट्स और रूफ लाइट्स, फ़ैन, दो फ़ैन मैंने लिए थे। बहुत सारा जितना भी स्विच बोर्ड्स वगैरह जो भी था उन सभी का सोलह से सत्रह हज़ार खर्च आया था, बिल आया था। यहीं पे ख़त्म हो गई थी।
और
इस टाइम पे पैसे कम पड़ गए थे, तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि इतना सब कुछ इंतज़ाम तो मैंने कर लिया, अब प्लीज़ बीस से पच्चीस हज़ार का आ, मतलब पैसा कम पैसे कम पड़ रहे हैं तो प्लीज़ कहीं से इंतज़ाम कर दो। तो उन्होंने साफ़ मना कर दिया कि मैं नहीं कर सकता, मैं आज तक किसी के यहाँ से पैसे लिया नहीं हूँ तो मैं दूंगा भी नहीं, क्योंकि उनको कभी किसी से पैसा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी, मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इसीलिए क्योंकि हमेशा मैंने उनको जब उनको जब पैसों की ज़रूरत पड़ी थी तब मैं हमेशा उनके लिए हाजिर थी, चाहे वो लाखों में हो या फिर हज़ारों में हो, मैंने उनको सपोर्ट किया है।
बात
सिर्फ बीस से पच्चीस हज़ार की नहीं, आज की नहीं, इससे पहले भी मुझे हज़ार दो हज़ार की जब मुझे ज़रूरत थी उन्होंने मुझे नहीं दिया और उन्होंने मेरे ख़ुद की मेहनत के पैसों को भी ख़र्च करने से, ज़रूरत की जगह पे ख़र्च करने से भी मुझे बहुत बार रोका और टोका भी। और जब उनको ज़रूरत पड़ती थी उस टाइम पे उनके बिना बोले मैं उनके लिए करती जाती थी। और बहुत सारे लोगों को ये भी गलतफ़हमी है कि मेरे काम करने से उनको प्रॉब्लम है, शायद उनको मेरे काम करने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो ख़ुद मुझे बोलते हैं कि काम करो जाओ, काम करो जाओ। मैंने कहा कोई बात नहीं, ये भी जुगाड़ मैं कर लूँगी कैसे भी करके। और फिर मैंने अपने देवर से बोल के पैसे मंगवाए किसी के यहाँ से और मैंने अपनी ज़ुबान दी कि मैं एक महीने के अंदर अंदर उनका जो पैसा है वो लौटा दूँगी। तो चार से पाँच दिन में शायद हो सकता है मेरी सैलरी आ जाए और मैं वो कर्ज़ मैं अदा कर दूँ, ताकि मुझे मे, मेरी ज़ुबान से ज़्यादा मेरे को मेरे देवर की ज़ुबान रखना था। मैं उनमें से नहीं हूँ जो बुरे वक्त पे काम आता है उनको घिस के उनका इस्तेमाल करके अपना मतलब निकाल के फिर उनको पोंछ के फेंकूँ। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ। क्या बोलूँ, मैं सच्चाई बोलने बैठूँ तो रिश्ते टूट जाएंगे, रिश्ते, लड़ाई झगड़ा नहीं, रिश्ते भी टूट सकते हैं और टूट जाए मुझे परवाह नहीं। पैसे ख़त्म होने के बाद बारी आई रूम को कलर करने की। दो से तीन वॉल पे मैंने कलर करवाया था, तो मेरे हस्बैंड ने थोड़ा बहुत खर्चा उठाया और मेरे बेटे ने चार सौ रुपये दिए थे। जब पैसे कम पड़ गए थे तो मेरे बेटे से चार सौ रुपये लिया मैंने और तब जाके ये कलर कंप्लीट हो चुका है। आज मैं इस वीडियो में एक और बात का खुलासा करना चाहूँगी, क्योंकि आज मैं बहुत ज़्यादा टूट के बैठी हूँ इस वीडियो को एडिटिंग करने। मैंने अपने अंदर बहुत कुछ बहुत कुछ दबा के दफन करके रखा हुआ है।
में।
मैंने अपनी मेहनत के पैसों से सिर्फ और सिर्फ स्टूडियो रूम ही नहीं, मैंने अपना घर भी बनाया है। जितना मेरे हस्बैंड का हाथ है इस घर के पीछे, इस घर को बनाने के पीछे, उतना ही बराबरी का मेरा भी हाथ है इस घर को बनाने के पीछे। और जितना मैंने अपने हस्बैंड को सपोर्ट किया है, मेंटली, फिज़िकली, इमोशनली, उसका ना मैं बोलूँ फिफ्टी परसेंट भी उन्होंने मुझे नहीं दिया। हमेशा मैं उनके साथ खड़ी रही, हमेशा उनकी गलतियों को छुपा के रखा दुनिया से।
हमें
बार बार मुझे एहसास दिलाने की कोशिश करते हैं कि वो मेरे साथ खुश नहीं है और ना ही वो मुझे खुश रख सकते हैं। और यह हकीकत है कि उन्होंने मुझे कभी खुश नहीं रखा और ना ही कभी खुश रखने की कोशिश की। पंद्रह से बीस दिन ऐसे ही काम चलता रहा सिर्फ एक रूम बनाने के लिए। तो उस टाइम पे मेरे हस्बैंड काम पे नहीं जा रहे थे और उनके पास घर चलाने के लिए ना ही पैसा था और उन, उनके पास ना ही कोई सेविंग थी करी हुई। तो उस टाइम पे मैंने ही उनके बिना बोले घर का पूरा खर्च उठाया। उनके बिना बोले ही मैं सब कुछ कर रही थी क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है वो मेरे काम पे लगे। मतलब कि मैंने लेबर मिस्त्री को तो लगाया ही था, सिर्फ और सिर्फ कलर हम लोगों ने किया क्योंकि पैसे ख़त्म हो चुके थे। मैं इंतज़ाम करती, आगे भी मैं इंतज़ाम करती थी, बट हर तरफ से मैंने पैसों का इंतज़ाम किया। अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं था, तब जाके मैंने हस्बैंड से पैसे पूछे। शायद पंद्रह सौ से दो हज़ार उनके कुछ लगे थे और बेटे ने मुझे दिया, छोटे बेटे से मैंने लिया।
था। था।
काम कैसे कर रहे हैं वो, क्या कर रहे हैं, उनको सिर्फ देखना होता था, बस उन पे नज़र रखना होता था कि वो ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ऐसा करके बस। आप सोच रहे होगे कि रूम का ऐसा कितना खर्चा आएगा जो इतनी सारी बातें बोल रही है। सबसे पहले तो मैं अपने अंदर से ये सब कुछ निकाल रही हूँ क्योंकि मेरा सब्र टूट चुका है। हर दिन हर टाइम पे मैं सब्र कर कर के यहाँ तक पहुँची हूँ। अब मैं सब्र नहीं कर सकती, अब मैं चीज़ों को अंदर नहीं दबा सकती, अब मैं अपने हस्बैंड के लिए एक्शन लेना चाहती हूँ। और ख़र्चा कितना है अगर आप सुनना चाहते हो तो देखो, एक मोटा वाला हिसाब बोलूँ तो दो लाख रुपए या फिर उसके ऊपर गया होगा। आ, सारा हिसाब किताब मेरे हस्बैंड के पास है, जब मैं उनके यहाँ से ले लूँगी तो तब मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। बार बार बोल रही हूँ कि प्लीज़ मुझे हिसाब दे दो, रूम बनाने में इतना इतना खर्च आता है ताकि कोई बनाना चाहे तो बना सकता है।
Stodio
और बाकी का जो भी उन्होंने किया, मैं उनकी वाइफ हूँ, इतना तो वो मेरे लिए कर ही सकते हैं।
मैं
मैं उनकी ज़िंदगी में उन पर कभी बोझ नहीं, जबकि उनके पास कुछ नहीं था तब भी मैं उनके ऊपर बोझ नहीं बनी थी।
बनी
कुछ नहीं था उनके पास तब भी मैं उनके लिए बोझ नहीं बनी थी और ना मैं आज बन रही।
हूँ।
उन्होंने जितना भी मेरे लिए किया या फिर वो कर रहे हैं वो मेरे पे एहसान नहीं है, उनका फ़र्ज़ है। मैं उनकी वाइफ हूँ, मेरी हर चीज़, मेरी खुशी, मेरा गम, मेरा हर चीज़ की ज़िम्मेदारी उनकी ही है जो उन्होंने उठाई नहीं है। दुनिया वालों को यही लगता है, मेरे लोगों को यही लगता है कि मेरा हस्बैंड मुझको बहुत खुश रखता है। जी नहीं, मैं अपने आप को खुश रखती हूँ, इसीलिए आप सबको लगता है कि मेरे हस्बैंड ने मुझे खुश रखा है। और कुछ मेरे हस्बैंड की जो फ्रेंड्स हैं ना, जो मतलब कि बाहर वाली जो फ्रेंड्स हैं, उनको भी यही लगता है कि वो मुझे खुश रख रहे हैं। ऐसा नहीं है डियर, मैं अपने आप को खुश रखती हूँ। अपनी सारी ख्वाहिशें मैंने ख़ुद से पूरी की है, मेरे हस्बैंड ने नहीं की। अगर आप ये गलत फहमी में हो तो ऐसा नहीं है, आप ये गलत फहमी में मत रहो, मत रहो प्लीज़।
उल्टा मुझे ही उनको खुश करने के लिए ज़िंदगी में पता नहीं आज तक मैंने क्या क्या किया। और जब वो एम्ब्रॉयडरी का वर्क करते थे तब मैं पूरी की पूरी साड़ियाँ तह करके उसका जो तागे कट करने का फिनिशिंग होता था वो करती थी, साड़ी का फॉल टाकती थी, मैं टेलरिंग करती थी, मैं ब्यूटिशन करती थी और मैं कॉस्मेटिक का सामान बेचती थी। पता नहीं मैंने क्या क्या बेचा, क्या क्या ख़रीदा, क्या क्या किया अपनी ज़िंदगी में, सिर्फ़ और सिर्फ़ अपना घर बचाने के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने हस्बैंड को खुश करने के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ़ उनकी ज़िम्मेदारियों को ख़ुद से पूरा करने के लिए। पता नहीं मैंने ज़िंदगी में क्या क्या किया, मैं बयान नहीं कर सकती। और अगर मैं बयान करूँ भी, मेरे मेरे लोग ये सब कुछ देखते थे, चाहे वो मेरे ससुराल वाले हो, चाहे वो मेरे मायके वाले हो, ये सब कुछ मेरी मेहनत वो देख रहे थे। लेकिन वो लोग ऐसे हैं कि आँखों से देख कर भी वो ज़ाहिर नहीं करेंगे, बोलेंगे नहीं कि हाँ इसने किया है, क्योंकि उनको किसी की नज़र, किसी और की नज़रों में गिरना नहीं है। वो मेरी नज़र में गिर जाएंगे लेकिन किसी और की नज़रों में वो नहीं गिरेंगे, ऐसे है वो लोग। अगर आज की इस वीडियो में मैंने कुछ भी गलत बोला है तो ऑफ कोर्स नीचे कमेंट बॉक्स खुला पड़ा है। उम्मीद करती हूँ कि मेरा हस्बैंड मेरे साथ खुश रहें और मुझे भी खुश रख सकें।